क्षमा करें महाराज, किंतु मेरे विचार से विश्वनाथ और महारानी चिन्ना देवी ने कुछ भी अनुचित नहीं किया। उन्होंने जो कुछ भी किया वो परिस्थितियों के वश में आकर किया। वे अपराधी नहीं हैं, इसलिए आपके दंड के भागी नहीं है। महारानी विश्वनाथ का नाम इसलिए नहीं ले रही थी क्योंकि वो एक भले मानस की रक्षा करना चाहती थी जो एक अच्छा कार्य कर रहा था। किसी पर भी कोई भी आरोप लगाने से पूर्व ये अवश्य सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वो जो कर रहा है उसके पीछे उसका उद्देश्य क्या है, उसने ऐसा क्यों किया।
ये क्या अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं आप पंडित रामाकृष्ण?
पंडित रामाकृष्ण अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं या नहीं, ये अभी स्पष्ट हो जाएगा। कल्लूरी दिनकर जी, यदि आपको स्मरण हो तो पहले प्रकरण में आपने चिन्ना स्वामी और उनकी धर्म पत्नी को पृथक करने का सुझाव दिया था, क्योंकि चिन्ना स्वामी ने अपनी पत्नी से अपने गंजे होने की बात छिपाई थी, याद है ना? तो आइए अब देखते हैं कि वो दंपत्ति अपने विवाहित जीवन में प्रसन्न है या नहीं। मंत्रीवर।
महाराज।
मुझे क्षमा करें महाराज, अपने पति के बाहरी सौंदर्य के कारण मैंने उनको अपमानित किया। आपके सुझाव पर मैंने इनके साथ रहकर अपना जीवन प्रारंभ किया। ये अत्यंत ही भले व्यक्ति हैं और मैं इनके साथ अत्यंत ही सुखी और संतुष्ट हूँ।
महाराज, जब से भुजी को उसके पालन करने वाले माता पिता से पृथक किया गया है, तब से लेकर अब तक इसका शरीर तेज ज्वर से तप रहा है। इसने भोजन का भी त्याग कर दिया और निद्रा में भी, जिसे ये अपने माता पिता मानता है, बस उन्हीं का नाम लेकर बड़बड़ाता रहता है। महाराज, पंडित रामाकृष्ण का कथन सत्य था, इसलिए हम अपने भुज्जी को पुनः उसके पालन करने वाली माँ भार्गवी देवी और पिता शशिकांत को सौंप देना चाहते हैं।
पंडित रामकृष्ण।
महाराज, सही गलत का निर्णय तो मनुष्य की भावना पर निर्भर करता है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को अपने गुरु द्रोणाचार्य एवं पितामह भीष्म पर तीरों से प्रहार करने का निर्देश दिया था, क्योंकि वो कुरुक्षेत्र एक धर्म युद्ध था। शास्त्रों में इस बात का उल्लेख अवश्य है कि पिता एवं गुरु की हत्या अधर्म है, किंतु गुरु द्रोणाचार्य एवं पितामह भीष्म दोनों ही अन्याय और अधर्म के पक्ष में युद्धरत थे। इसलिए शास्त्रों में यह भी लिखा है कि यदि परिस्थितियों के अनुरूप निर्णय लेना पड़े तो पाप और अधर्म भी धर्म हो जाता है। यदि उद्देश्य सही हो महाराज तो चोरी को चोरी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वहां बच्चे भूख से व्याकुल थे, इसलिए विश्वनाथ ने जो कुछ भी किया वो उचित किया और महारानी ने विश्वनाथ की सुरक्षा करके उचित किया। इसलिए ये आपके दंड के नहीं पुरस्कार के योग्य है महाराज। और उस दिन भी विश्वनाथ की पत्नी जब प्रसव पीड़ा से पीड़ित थी, प्रसाद को वो घोड़ा गाड़ी अवश्य रोकनी चाहिए थी। आपकी समस्या ये है कल्लूरी जी कि आप नियमों को कुछ अधिक महत्व देते हैं, जबकि नियमों का उद्देश्य भी सत्य का परिपालन है। न्याय में भावना भी समाई होनी चाहिए। निर्णय लेते समय बुद्धि के साथ साथ हृदय अर्थात भावना का समायोजन भी आवश्यक है, तभी सही न्याय होगा, सही निर्णय होगा। महाराज, मेरे विचार से एक अच्छे सलाहकार के लिए इस प्रकार की सोच आवश्यक है। आज्ञा दें।
पंडित रामाकृष्णा, जाना चाहते हैं आप पंडित रामाकृष्णा? जाइए, अवश्य प्रस्थान कीजिए आप, परंतु स्मरण रहे कि आप केवल हमें और इस राजसभा को त्याग कर नहीं जा रहे हैं, अपितु विजयनगर के प्रति अपने कर्तव्यों को त्याग कर जा रहे हैं। विजयनगर के हर उस नागरिक को जिसके लिए अब आप न्याय और आशा का प्रतिरूप बन चुके हैं, उन्हें त्याग कर जा रहे हैं।
बहुत मानती है हमारी जनता आपको, आपके प्रत्येक निर्णय का सम्मान करती है वो, और हम भी करते हैं आपके निर्णयों का सम्मान। इसलिए आज भी यदि आप यहां से जाने का निर्णय लेते हैं तो हम उसका भी सम्मान करेंगे। अद्भुत पंडित रामकृष्ण, अद्भुत।
ये सब तो ठीक है, परंतु हमारे हार का क्या? वो तो गया ना।
जी शारदा देवी, ये तो अत्यंत उपयुक्त प्रश्न है। सिद्धम शेट्टी जी, वो हार कहाँ है?
जी महाराज।
किसे विक्रय किया आपने?
महाराज, वो गुरुवर तथाचार्य जी हैं जिन्होंने मुझसे वो हार क्रय किया था।
गुरुवर?
महाराज, हमें ज्ञात ही नहीं था कि वो हार चोरी का है। हम निर्दोष हैं महाराज। वो क्या है ना महाराज कि हमने आज तक उनको, अब हमारा कहने का तात्पर्य है कि आपकी गुरु माता को कभी कोई उपहार नहीं दिया ना, तो इसी प्रयोजन से हमने ये विचार किया कि हम इस हार को क्रय कर लेते हैं उन्हें भेंट करने के लिए।
अद्भुत गुरुवर, अद्भुत विचार था, परंतु वो हार है कहाँ?
गुरुवर,
यही तो है, यही है हमारा नौलखा हार।
गुरुवर, ये नौलखा हार आप पर अत्यंत सुशोभित हो रहा है, परंतु हमारे विचार से ये हार शारदा देवी को दे देना चाहिए।
अवश्य अवश्य। ये लीजिए शारदा देवी।
धन्यवाद गुरुवर। शारदा, गुरुवर को भी धन्यवाद कहो।
धन्यवाद गुरुवर।
स्वागत स्वागत स्वागत।
अरे क्या गुरुवर, इस हार का मूल्य तो आपने चुकाया।
और पंडित रामाकृष्ण हार भी ले गया।
महाराज पंडित रामकृष्ण बाल्यकाल में बुद्धिमान तो थे ही, परंतु आज भी उनकी बुद्धि का लोहा सब मानते हैं। शास्त्रों का ज्ञान भले ही हम दोनों को क्यों ना हो, परंतु उनमें दिए गए निर्देशों का पालन सही प्रकार से कैसे हो, ये केवल तुम जानते हो। प्रजा के हित का संपूर्ण ध्यान केवल तुम रख सकते हो। दरबार में प्रमुख सलाहकार का उचित अधिकारी कोई है तो वो मैं नहीं, केवल तुम। ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि भविष्य में कभी तुम्हारे या महाराज के काम आ सकूं।
कल्लूरी, बाल्यकाल में अथवा अभी भी जाने अनजाने में मुझसे कोई भी भूल हो गई हो, मैं उसके लिए हृदय से क्षमा मांगता हूं। मुझे क्षमा कर दो।
पंडित रामकृष्णा, आपने पुनः एक बार ये सिद्ध कर दिया है कि बुद्धिमत्ता एवं चातुर्य में आपका कोई सानी नहीं। और कल्लूरी दिनकर जी, कम से कम इस बार तो हम आपके सुझाव से सहमत है कि पंडित रामा ही इस पद के योग्य है।
स्वर्ण मिले कांस्य के भाव, महंगा सामान सस्ता ले जाओ। ले जाइए ले जाइए, कौड़ियों के दाम ले जाइए। ले जाओ ले जाओ ले जाओ, कौड़ियों के भाव ले जाओ।
देख वहां क्या हो रहा है, चल जाकर देखते हैं क्या हो रहा है। हाँ माँ चलो।
अब भैया ये सारा सामान इतना सस्ता कैसे?
क्या है ना, मैं अपनी दुकान बंद करके दूसरे गांव जा रहा हूँ। कौड़ियों के भाव ले जाओ, ले जाओ, ले।
क्या है?
गुरुजी गुरुजी गुरुजी, कितना सस्ता सामान है, कितने प्रजाजन हैं, टूट पड़े हैं। लगता है बहुत सस्ता सामान मिल रहा है गुरुजी।
हाँ, चलिए गुरुजी क्रय कर लेते हैं कुछ।
हम देखते हैं।
कौड़ियों के दाम ले जाइए, महंगा माल सस्ता।
हटिए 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 हटिए
हमारे गुरुदेव आए हैं, मार्ग दीजिए, हटिए हटिए।
हटिए, मांग दीजिए, हटिए हटिए हटिए।
हमारे गुरुजी आ गए।
प्रणाम गुरुदेव, आप भी लीजिए।
प्रणाम प्रणाम। अम्मा आप? हाँ। क्या लें क्या लें क्या लें?
गुरुजी आप ये भोंपू ले लीजिए गुरुजी।
क्यों?
गुरुजी ले लीजिए ना, आपको ज्ञात नहीं है जब निद्रा मग्न होते हैं ना तो गधे घोड़े बेच के सो जाते हैं। आप इसे लेंगे तो हम इसे बजाएंगे और आप सुगमता से उठ जाएंगे। ले लीजिए ना।
<laughs> उचित है, उचित है, उचित वस्तु प्रतीत होती है। ए व्यापारी ये भोंपू दिखाओ,
जी अवश्य।
कितनी मुद्रा का है?
ये एक कांस्य की मुद्रा का है।
कुर्सी? अम्मा हमारे पास कितनी सारी कुर्सियां हैं, हम ना ये तकिया ले लेते हैं। बहुत सारे तकिए हैं। रामा दिन भर सोता रहता है। मैं तो कहती हूँ घर से सारे तकिए निकालकर बाहर फेंक देते, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। <laughs> अम्मा बांसुरी, बांसुरी ले लेते हैं, परंतु बांसुरी बजाएगा कौन? वो बाद में देखेंगे, अभी ले लेते हैं। बांसुरी कितनी की है?
ये बांसुरी एक कांस्य मुद्रा का है।
दे दीजिए।
अवश्य, धन्यवाद। अब और कुछ चाहिए आपको?
ए व्यापारी, हम भी ग्राहक हैं, हमारी ओर ध्यान दीजिए।
क्षमा गुरुवर, जी बताइए।
वो दिखाइए हमें।
ये देखिए गुरुवर।
अरे धनी मनी, तुम कहते हो ना कि तुम्हें सदैव भूमि पर सोना पड़ता है, तो हम ये तुम्हारे लिए क्रय कर रहे हैं।
जी गुरुजी। गुरुदेव बड़ी कृपा है आपकी।
कि आप हमारा कितना ध्यान रखते हैं गुरुजी, है ना? ले लीजिए ले लीजिए।
ए व्यापारी इधर आओ, ये लो एक कांसे की मुद्रा।
किंतु गुरुदेव इसका मूल्य 5 चांदी की मुद्रा है।
5 चांदी की मुद्रा? इसे रखिए आप, हमें नहीं लेना है।
परंतु गुरुदेव इसका मूल्य 5 चांदी की मुद्रा ही है, ये अधिक मूल्यवान है।
तो हमें ये नहीं चाहिए है, हमारी मुद्रा दो।
हाँ, ढोलक चाहिए, पालना। अरे तो अम्मा हम पालने का करेंगे क्या? आगे चल के काम आएगा। अम्मा
ए व्यापारी, हमें ये पालना बहुत अच्छा लगा, हम इसे लेना चाहें।
मनी, ये गुरुदेव पालना क्यों करे करने, पूछ पूछ क्या प्रयोजन है?
गुरुजी, ये पालना क्यों खरीदना चाहते हैं? इसका क्या कार्य है आपको?
बोलिए बोलिए गुरुजी।
वो क्या है ना कि हमारी जो खड़ाऊ है वो पलंग के नीचे चली जाती है और तुम उपस्थित होते नहीं तो हमें खड़ाऊ उठाने के लिए झुकना पड़ता है। हम झुकते हैं तो हमारी कमर में पीड़ा हो जाती है, तो हम अपनी खड़ाऊ इस पालने में रख देंगे। और हाँ, हमारी अनुपस्थिति में यदि तुम्हारा मन करे हमारी सेवा करने का तो हमारी खड़ाओं को झूला झुला दिया करना। व्यापारी, ये लाइए पालना हमें दीजिए, हम लेना चाहेंगे।
जी गुरुवर।
हाँ, ये पालना हमें चाहिए।
हम लेंगे।
अरे हम लेंगे।
देखिए, इस पालने की सर्वप्रथम मांग हमने की है, पालना हमें मिलना चाहिए, हम लेंगे।
नहीं, ये पालना हमें चाहिए, हमारा है।
हम लेंगे। हमने कहा हम लेंगे, ये हम लेंगे।
अरे हम भी कह रहे हैं हम लेंगे,
आप उचित कह रहे हैं गुरुवर, परंतु इस
बीच में मत बोलिए, ये हमारा मामला है, प्रतिदिन का मामला है, हम निपटा लेंगे, हम लेंगे।
हम लेंगे, हम कह रहे हैं हम लेंगे।
आप ये पालना तो हम ही लेंगे। अच्छा ठीक है, जो इस पालने का अधिक मूल्य देगा ये पालना उसको मिलेगा। हम इस पालने की 2 कांस्य मुद्रा देंगे, हम 4 देंगे, हम 6 देंगे।
हम 3 देंगे, 5 देंगे, 7 देंगे,
गुरुदेव गुरुदेव, मूल्य बढ़ाते जाइए, पीछे कदापि मत हटिएगा।
क्या है?
इस समय संपूर्ण विजयनगर की दृष्टि आप पर ही है कि आपके सम्मान का प्रश्न है गुरुजी। मूल्य बढ़ाते जाइए, बढ़ाते जाइए, बढ़ाते जाइए गुरुजी।
10 कांस्य की मुद्रा है,
हम 15 देंगे,
1 स्वर्ण मुद्रा,
हम 2 स्वर्ण मुद्राएं देंगे।
हम 10 स्वर्ण मुद्राएं देंगे।
तो हम
बढ़ाइए बढ़ाइए मूल्य, बढ़ाइए बढ़ाइए बढ़ाइए,
उठा लो, उठा लो,
क्या उठा लो,
ये पालना उठा लो और इन्हें दे दो। हम पीछे हटते हैं, हमें नहीं चाहिए, है ना अम्मा?
अच्छा
लाइए लाइए व्यापारी जी, लाइए,
लीजिए गुरुवर, आराम से आराम से, हाथ लगाइए हाथ लगाइए।
उठाइए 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 उठाइए। हाँ,
आ हा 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 हा,
हमारे गुरुजी जीत गए। बधाई हो गुरुजी,
तालियां बजाइए
और तेज बजाइए तालियां हमारे गुरुजी के लिए।
और तेज।
विजयी हुए हमारे
भैया वो पालना दिखाइए, वो कितने का है?
वो पालना, उसका मूल्य है एक कांस्य की मुद्रा।
बस दे दीजिए।
भाई संभाल के रखो, एकदम संभाल के। हाँ भारी है थोड़ा।
धन्यवाद।
हे व्यापारी, ये पालना एक कांसे की मुद्रा में दे दिया।
गुरुवर, मेरे पास तो और भी पालने हैं, आप चाहे तो ले सकते हैं।
तो हमसे 10 स्वर्ण मुद्राएं।
गुरुवर, मैं तो आपसे यही कहने का प्रयत्न कर रहा था, किंतु आप थे कि मूल्य बढ़ाते ही जा रहे थे।
अरे वाह शारदा, पालना, क्या बात है, हमें भी बताओ, कोई शुभ समाचार है? राधा नाचेगी? अम्मा आज क्यों राधा नाचेगी?
नहीं, अम्मा कह रही हैं कोई शुभ समाचार नहीं है। होगा भी कैसे, रामा दिन भर दरबार में रहता है और वापस आकर निढाल होकर सो जाता है।
जी अम्मा, महाराज आपके पुत्र पर बहुत विश्वास करते हैं, इसीलिए तो महत्वपूर्ण राज्यकार उन्हीं को सौंपते हैं।
आपका कथन सत्य है, परंतु अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम तो अम्मा ही रह जाएंगे, दादी अम्मा तो कभी नहीं बन पाएंगे। अम्मा।
अम्मा चिंतित ना हो, हमारे पास इसका अचूक उपाय है। बाबा गंगू गहन जी सिद्ध योगी है। गत दिवस हम भी पुत्र प्राप्ति हेतु उनके पास पपीता लेने गए थे। अगर आप दोनों सहमत हो तो हम आपको उनके समक्ष लेकर चल सकते हैं।
ऐसा लगता है रसोई घर में फिर से बिजली गुल गई है। क्या हुआ?
गुंडप्पे, तुझे पता है शारदा ने लड्डू कहाँ रखे हैं?
पता है ना, लेकिन तू मुझे लड्डू देगा तो ही मैं बताऊंगा।
हाँ हाँ दूंगा, भुक्खड़ कहीं का, शीघ्र बता।
वो जो पातला लगा ना, बस ठीक उसी के पीछे।
इसके पीछे। हाँ।
रुक तो बताता हूँ तुझे, भाग यहाँ से। ये क्या है? भुक्कड़ कहीं के। शारदा!
चमत्कारी है बाबा गंगू गहन, उनका वरदान कभी व्यर्थ नहीं जाता। कहाँ है बाबा गंगू गहन? बस पहुंच ही गए। वो रहे बाबा गंगू गहन।
डम डम डुक डुक, उड़ता तीर भोला फकीर।
उनके दर्शन अत्यंत दुर्लभ है, हर किसी के सामने प्रकट भी नहीं होते। जी।
डम डम डुक। ये तो वही स्त्री है जिसको कल हमने पपीता दिया था, लेकिन ये वापस क्यों आ रही है? और इसके साथ तो और भी स्त्रियां हैं, और ये स्त्री डंडा लेकर क्यों आ रही है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारा भेद खुल गया हो और ये डंडा हमें पीटने के लिए ला रही हो। डम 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 डुक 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 डुक।
अरे
बाबा गंगू गहन कहाँ गए?
हमने कहा था ना बाबा चमत्कारी है, अंतर्ध्यान हो गए। हम सबको मिलकर प्रार्थना करनी चाहिए, बाबा प्रकट हो जाएंगे। गंगू बाबा की जय। गंगू बाबा, हम आपके दर्शन करने आए हैं, प्रकट होइए।
बाबा गंगू गहन!
हमें क्षमा कर दीजिए।
बाबा आप चमत्कारी हैं, अंतर्यामी, हमारे मन की बात पढ़ ली। यही कहने तो हम आए थे, आप हमें क्षमा कर दीजिए।
आशीर्वाद है, बाबा चमत्कारी हैं, मन की बात जान लेते हैं। बाबा ये भी जानते हैं कि तुम क्या कहना चाहती हो, लेकिन तुम खुद कहो, मन को शांति मिलेगी।
बाबा, आपने जो वरदान स्वरूप हमको पपीता दिया था, वो हम बरगद के वृक्ष के नीचे नहीं रख पाए। वो गत रात्रि हमारे प्रभु साधना में लीन थे, सो घर ही नहीं आए।
डम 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 डम। आज रात्रि में कार्य पूर्ण कर लो, उत्तम परिणाम मिलेगा।
अवश्य बाबा। बाबा, ये अम्मा है और ये उनकी बहू शारदा। बाबा, आप इन पर भी अपनी कृपा कीजिए ना, इनको भी आप वरदान स्वरूप पपीता दे दीजिए ना, ताकि ये भी अपने पति से कह के बरगद के वृक्ष के नीचे उसको रखवाकर पुत्र रतन की प्राप्ति कर सके।
इन्हें
नहीं नहीं, हमें
पपीता तो समाप्त हो चुका है, ये अनानास ले लो।
क्या इस अनानास से मेरी बहू को पुत्र की प्राप्ति होगी?
तुम्हारी बहू? लेकिन तुम तो खुद अभी अल्पायु हो।
नहीं नहीं, वो हम नहीं, अम्मा कह रही है।
लेकिन कह तो आप रही हैं, ये तो मौन खड़ी है।
हाँ, इन्होंने मौन व्रत धारण किया है, ये संकेत देती है, हम अनुवाद करते हैं। अम्मा पूछ रही हैं कि क्या इस अनानास से हमारे आंगन में बालक की किलकारियां गूंजेंगी?
डम डम डुग डुग, उड़ता तीर भोला फकीर। ये लो, ग्रहण करो, आशीर्वाद है, आशीर्वाद है, आशीर्वाद है, आशीर्वाद, आशीर्वाद है, आशीर्वाद, आशीर्वाद है।
अम्मा, आपका पालना खरीदना सार्थक हो गया। प्रभु, आप अंतर्यामी हैं, हमारे हृदय की बात पढ़ लेते हैं। आपको अपने पति के रूप में पाकर हम धन्य हो गए।
हमने आपके हृदय की कौन सी बात पढ़ ली वरुण माला, हमें भी बताएं।
यही कि हमें एक बालक की अभिलाषा है।
नहीं नहीं, हमें बालक नहीं चाहिए।
जी
धनी मनी है ना गुरु माता।
हम भी तो आपके पुत्र जैसे हैं ना।
अरे मूर्खों, वो मनुष्य के बालक की वार्ता कर रही हैं, गधे की नहीं।
देखिए ना गुरु माता।
अरे गुरु जी क्या क्या कह रहे हैं।
नहीं नहीं, तुम दोनों भी हमारे पुत्र की तरह ही हो, परंतु हमें हमारा पुत्र चाहिए।
ऐसे ना कहिए गुरु माता, गुरु जी का पुत्र।
वैसे भी इस धरती पे पाप का बहुत बोझ हो चुका है गुरु माता।
चुप, बाहर निकलो दोनों। हम कह रहे हैं बाहर निकलो दोनों,
जा रहे जा रहे।
जाओ यहां से। और संपूर्ण रात्रि बाहर बैठकर तारे गिनो। और सुनो, संख्या में त्रुटि हुई तो दंड स्वरूप तुम्हें दिन में तारे दिखाएंगे हम, दिन में। जाओ। हाँ वरुण माला, क्या हुआ?
सोचिए स्वामी, आपके जाने के पश्चात हमारा क्या होगा? हम किसके सहारे जीवित रहेंगे? आपके जाने के बाद आपकी कोई निशानी तो होनी चाहिए ना।
हम कहाँ जा रहे हैं? आप भेजना कहाँ चाह रही है हमें? अच्छा शांत शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। अच्छा देखिए, हम एक अनुष्ठान करेंगे और हमें एक तेजस्वी पुत्र प्राप्त होगा।
उसकी आवश्यकता नहीं है स्वामी,
अरे अभी तो आप कह रहे थे कि आपको पुत्र चाहिए,
पुत्र की आवश्यकता है स्वामी, अनुष्ठान की नहीं।
पुत्र लाने।
आप बस ये पपीता शमशान के पास वाले बरगद के वृक्ष के नीचे रखाइए, हमें पुत्र की प्राप्ति हो जाएगी।
हे भगवान, ये सब अंधविश्वास है वरुण माला। हम न जाने कितने लोगों को ऐसे फल देकर, नहीं हमारा कहने का तात्पर्य है लोगों को ऐसे फल लेकर मूर्ख बनते देख चुके हैं हम। ऐसा नहीं होता है।
हट मत कीजिए स्वामी, अन्यथा हम हट कर बैठेंगे।
क्या हट करेंगी आप?
पश्चाताप स्वरूप आपको एक माह तक सिर्फ पपीता खाना होगा।
नहीं, हम लेके जाएंगे। ये तो मात्र छोटा सा कार्य है। लाइए अपना परम प्रिय पवित्र पपीता हमें दीजिए।
हमें आपसे यही अपेक्षा थी स्वामी, हम आपके लिए भोजन की व्यवस्था कर देते हैं।
हाँ कीजिए कीजिए।
जी।
हे भगवान, यदि फल रखने से पुत्र प्राप्त होते हैं तो हमारे पीछे बागीचे में पुत्र ही पुत्र प्रकट हो रहे होते हैं। मूर्ख।
मुझे पता है तू यहीं कहीं छिपा है। एक बार सामने आ, फिर मैं तुझे लड्डू खिलाता हूँ। शारदा, लड्डू कहाँ है? ये और तुम दोनों ऐसी क्या खरीदारी कर रही थी कि संध्या काल हो गई? पता है कितनी भूख लगी है मुझे।
हमारा संदेह सही निकला। हमारी अनुपस्थिति में आप लड्डू चुराने का प्रयास कर रहे थे।
शारदा महोदया, अपने घर में कोई चोरी नहीं करता।
हाँ, छीन के खा लेता है।
चुप कर, छीनकर खा लेता है। और ये किसने भेजा है?
मैंने, अर्थात अम्मा ने, मैंने कौन सी भूल, कौन सी त्रुटि कर दी जिसका इतना बड़ा दंड दे रहा है तू?
वैसे सच कहूं तो त्रुटियां तो बहुत की हैं तुम तीनों ने। एक त्रुटि तो इसने अभी अभी की है, मुझे लड्डू नहीं खाने दिया। और यदि गणना करने बैठू ना अम्मा तो कई दिवस निकल जाएंगे। परंतु क्या है कि मैंने तुम तीनों को क्षमा कर दिया है, तो अब जल्दी से भोजन परोसो, बड़ी भूख लगी है।
उठा लो।
हाँ तो पहले परोसोगी तो उठाऊंगा ना।
माँ, लाठी उठा लो।
है?
ये क्या है?
पुष्पक विमान है, अभी अभी हवा में उड़कर लंकापुरी जाएगा। अरे ये कैसा प्रश्न है, ये क्या है? कोई बालक भी बता देगा ये बच्चों का पालना है।
पालना है, परंतु बालक कहाँ है?
बालक? ये क्या रहा गधे के रूप में गुंडप्पा?
बोलो तो मैं बोलो।
चल पुलिस हूँ।
इस आंगन में कब एक बालक की किलकारियां गूंजेंगी?
ए, देवी अम्मेश्वरी, बच्चे तो भगवान की देन होते हैं। जब माँ की कृपा होगी तो बच्चे अपने आप आ जाएंगे।
व्यर्थ वार्तालाप मत कर, तुझसे कुछ नहीं होगा, इसीलिए मैंने दूसरा उपाय ढूंढ लिया है।
कैसा उपाय? ओहो, अभी नहीं अम्मा, भोजन के पश्चात खाऊंगा।
इसे खाना नहीं है, रख कर आना है बरगद के वृक्ष के नीचे। बाबा गंगू गहन का दिया हुआ अनानास है, इससे घर में बच्चे की किलकारियां गूंजेंगी।
शारदा, इस अनानास के छिलके में कांटे होते हैं, बालक नहीं। अरे अनानास और बालक का क्या संबंध? और ये गंगू गहन कौन है?
बाबा गंगू गहन, तू फल खा, वृक्ष मत गिन। इसे बरगद के वृक्ष के नीचे जाकर रख कर आ, परिणाम अपने आप आ जाएगा। बाबा गंगू गहन का वरदान कभी खाली नहीं जाता, बहुत पहुंचे हुए हैं वो।
हाँ हाँ, पहुंचे भी तो होंगे ही, तभी तो अनानास में से बालक उत्पन्न कर रहे हैं। परंतु अम्मा, आसपास कोई बरगद का वृक्ष है नहीं, रहने दो।
है शमशान के पास बरगद का वृक्ष है, तू अर्धरात्रि वहां जाकर इसे रख दे।
नहीं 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 अम्मा, नहीं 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 नहीं। शमशान अम्मा, अर्धरात्रि में अरे आने वाले इस बालक के कारण अपने इस बालक की जान खतरे में क्यों डाल रही हो? मैं शमशान नहीं जाऊंगा ना, नहीं जाऊंगा ना। नहीं बोल रही हैं।
तुझे जाना पड़ेगा। मैं देखती हूँ कैसे नहीं जाएगा तू। हाँ अम्मा, हम भी देखते हैं कैसे नहीं जाते ये। उठा लो।
हाँ शारदा, मैं वही कह रहा हूँ, यदि शमशान चला गया तो ईश्वर उठा लेंगे मुझे।
हाँ वो तो बाद में होगा, पहले ये उठा लो और जाकर रख कर आओ। इसे संभाल कर रखना, खोना मत और खाना भी मत।
अम्मा, शारदा, डब्बे, ए रुक, ए रुक।
रामा, ये तो गहन समस्या है।
गहन नहीं बंधु, गंगू गहन, गंगू गहन समस्या है,
ये समस्या हमेशा तुझ पर ही क्यों आती है?
आई नहीं है। यदि अर्धरात्रि इस अनानास को बरगद के वृक्ष के नीचे नहीं रखा तो समस्या आएगी।
अरे मैं हूँ,
बंधु शांत रहे, मैं वैसे ही भयभीत हो रखा हूँ, कम से कम तू तो शांत रहे।
भयभीत मत हो, पास में शमशान है ना, कोई भूत वूत होगा।
शांत रहे, भूत नहीं भूतनाथ है, वो देख।
क्या पंडित रामा कृष्णा यहाँ क्या कर रहे हो?
कौन? मैं?
नहीं तुम।
हाँ वो मैं निद्रा नहीं आ रही थी गुरुवर, तो सोचा कि भ्रमण कर लूं, भ्रमण करने चला आया बस। वैसे इस समय आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
कौन? हम
नहीं आप,
वही करने आए हैं जो करने आते हैं।
वैसे मुझे पता है आप क्या करते हैं, किंतु आप ही बता दीजिए क्या क्या करने आए थे?
क्या साधना
हाँ
है? ये अनानास?
वो भ्रमण करने से भोजन पचता है ना, तो क्या पता भ्रमण करने के बाद मुझे पुनः भूख लग जाए, इसलिए अनानास साथ में ले आया। हाँ खाऊंगा बाद में।
अच्छा अच्छा अच्छा,
तो क्या गुरुवर?
जाओ भ्रमण करो।
हाँ हाँ आप भी करो, वही जो करने आए थे,
क्या करें? क्या करने आए थे?
साधना गुरुवर।
हाँ, साधना करने आए थे।
हाँ तो चलें, प्रणाम, आइए।
चलो प्रणाम, आइए। हे वरुण माला, तूने मेरा जीवन दूभर कर डाला।
अम्मा क्यों मारा मुझे? अब मैंने क्या किया है? सोने भी नहीं देती हो।
कल तूने बरगद के वृक्ष के नीचे जाकर अनानास रखा था।
हाँ रख दिया था, शारदा से पूछो ना, और सोने दो मुझे।
हमसे क्यों पूछ ले, हमें क्या पता, हम तो आराम से सो रहे थे।
अम्मा मैं वहां गया था और मैंने अनानास बरगद के वृक्ष के नीचे रख दिया था, ठीक है? अब मुझे सोने दो, बहुत नींद आ रही है, मैं आधी रात्रि तक जागता रहा हूँ।
सोता ही रहे तू, ऐसे ही सोता नहीं रहता ना तो हमें बाबा गंगू गहन की सहायता की आवश्यकता होती ही नहीं।
हाँ ठीक है।
ये भी कोई बात होती है मनी, सुबह भी ढंग से हुई नहीं कि बुढ़े ने उठा के काम पे भेज दिया।
हाँ, एक तो धरती पे वैसे ही नींद नहीं आती और इस बुढ़े ने हमें सोने तक नहीं दिया।
मनी, हाँ, ये भीड़ काहे की है?
लगता है कुछ खाने के लिए बट रहा है।
चल खाते।
बताओ, बताओ हमारे माता पिता कहाँ है, अन्यथा हम अपने मंत्रों की शक्ति से सबको भस्म कर देंगे। बताओ हमारे माता पिता कहाँ हैं?
हटो, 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 हटो।
तुम कौन हो भाई?
अरे मूर्खो, किस ग्रह से आए हो?
हम तो इसी ग्रह से हैं।
कभी मनुष्य नहीं देखा क्या? मैं दूसरे ग्रह का प्राणी दिख रहा हूँ।
लग तो ऐसा ही रहा है।
अरे हम कल ही पैदा हुए हैं, हमारा कोई नाम नहीं है और हमारे पिताश्री ही हमारा नामकरण करेंगे ना।
अच्छा चलो, अपने पिताजी का नाम हमें बता दो।
अरे गधो, किस प्रकार की बातें कर रहे हो? जब हमें हमारा स्वयं का नाम ज्ञात नहीं तो अपने पिता का नाम किस बात से विदित होगा? इधर आओ, बताओ, बताओ हमारे माता पिता कहाँ हैं? नहीं तो सब भस्म होने के लिए तैयार हो जाओ।
मनी, कुछ तो रहस्यमय अवश्य है।
हाँ, मुझे भी शक है। रुक। <laughs> अच्छा चलो, तुम्हें अपना नाम ज्ञात नहीं, अपने माता पिता का नाम ज्ञात नहीं, परंतु तुम्हें ये तो ज्ञात होगा ना कि तुम्हारा जन्म कहाँ हुआ, तुम्हारा जन्म स्थान कहाँ है, बताओ।
हमने जब अपनी आंखें खोली तो स्वयं को बरगद के पेड़ के नीचे पाया।
हाँ? बरगद के नीचे कहीं वही बरगद का वृक्ष तो नहीं जो शमशान घाट के पास स्थित है? वही वही।
हाँ वही।
मनी, ऐसा प्रतीत होता है कि बस समझ गया, समझ गया। तुम अवश्य ही असत्य कह रहे हो।
हमें मिथ्यावासी कह रहे हो? इधर आओ।
हाँ? मनी, अब तो कोई शंका शेष नहीं बची। ये तो अपने गुरुवर का ही पुत्र है। हमें ज्ञात है कि आपके माता पिता कौन हैं। चलिए चलिए हमारे साथ चलिए, हम आपकी उनसे भेंट करा देते हैं।
हैं? चलो।
अब ठीक है।
हमने तो असत्य कहा था, हमारा जन्म तो आज ही हुआ है, हमें कोई मंत्र ज्ञात नहीं, हम किसी को भस्म नहीं कर सकते।
मनी, मनी, अब तो 100% विश्वास हो गया, ये हमारे बुढ़े का ही पुत्र है।
आप हमारे पिता से परिचित है, हमें बताइए ना कैसे दिखते हो?
वो बिल्कुल आपके सदृश हैं,
आपकी प्रतिरूप
बस उनकी ऊंचाई
आपकी ऊंचाई से तनिक अधिक है।
अवश्य होगी, पिता है हमारे, हमारा जन्म तो आज ही हुआ है।
गुरुजी, गुरुजी,
गुरुजी, गुरुजी,
ये है आपके पिताश्री, राज पुरोहित हैं ये, पंडित तथाचार्य।
और ये है आपकी गाय समान माता।
सुनो सुनो सुनो, हमें नीचे उतारो।
धनी,
आइए आइए आइए।
आ जाओ, आ जाओ आराम से।
पिताश्री।
कौन हो तुम?
क्या है ये?
गुरुजी क्या नहीं, पूछिए कि कौन है ये।
अरे पूछने की क्या आवश्यकता है, हम बताते हैं गुरुजी, आपका पुत्र है ये।
गुरुजी क्या नहीं, पूछिए कि कौन है ये।
अरे पूछने की क्या आवश्यकता है, हम बताते हैं गुरुजी, आपका पुत्र है ये।
पुत्र?
हाँ पुत्र, आपका पुत्र। कहाँ चले गए थे पिताजी? कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, और ढूंढते ढूंढते थक गया, और भूख भी बहुत लगी है। ये क्या है ये?
ये रतन भरता है,
और ये क्या है?
ये वो दाल है, वो देसी घी में चौंकी हुई।
वाह, क्या
हमारा सारा भोजन भक्षण कर दिया, भस्म कर देंगे।
नहीं नहीं गुरुजी, भस्म मत करना। और क्रोधित होने का भी कोई लाभ है नहीं। ये भोजन क्या, आज के बाद आपका सर्वस्व इसी का ही तो है। ये आपका उत्तराधिकारी है, आपका पुत्र।
हाँ गुरुजी, जो आपने शमशान के निकट पेड़ के पास जो पपीता रखा था ना, उसी पपीते से प्रकट हुआ आपका पुत्र। <laughs> जाओ जाओ, चिपक जाओ अपने पिताजी से।
पिताश्री,
पिताश्री, पिताश्री, हमें पिताश्री, पिताश्री, हम तुम्हारे पिताश्री कैसे हो गए?
अरे गुरुदेव, आप मानते क्यों नहीं है? ये आपका ही तो पुत्र है। आपके व्यक्तित्व में जितने भी दोष दोष नहीं, आपके व्यक्तित्व में जितने भी गुण हैं वो समस्त इसमें विद्यमान है।
ये क्या अनर्गल प्रलाप कर रहे हो? निकालो इस जीव को हमारे आवास से।
जीव भस्म कर दूंगा पिताश्री।
हमें भस्म करेगा तू?
नहीं नहीं स्वामी, आप इन्हें ध्यानपूर्वक रखिए। इनके नैन नक्श और सभी लक्षण सब आपके ही सदृश है। ये निश्चय ही हमारे पुत्र है स्वामी।
माताश्री,
चिपक गया
हमारा पुत्र।
अरे अब मैंने क्या किया? मुझे क्यों मारे हो? तैयार तो हो रहा हूँ जाने के लिए। अरे
आज तुझे कोई नहीं बचा सकता, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी।
अरे अम्मा, अम्मा नहीं।
गुरुवर और गुरु माता को पुत्र की प्राप्ति हो गई है, ज्ञात है?
शिव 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 शिव, तो इसमें मेरा क्या अपराध है? जाकर उन्हें मारो, मुझे क्यों मार रहे हो?
गुरु माता के कहने पर गुरुवर ने शमशान में जाकर बरगद के पेड़ के नीचे पपीता रखा था और बाबा के चमत्कार से उन्हें पुत्र की प्राप्ति हो गई।
इतने शीघ्र पुत्र प्राप्त हुआ है या वृक्ष से आम टपका है? क्या उपहास कर रही हो तुम भी? ऐसा कभी संभव हो सकता है भला?
ये सब बाबा गंगू गहन के कारण संभव हुआ है। हमने भी आपको अनानास दिया था ना और कहा था बरगद के पेड़ के नीचे जाके रखना।
अब अवश्य दिया था तो
आपने रखा नहीं रखा ना?
रखा था शारदा।
तो फिर हमें पुत्र की प्राप्ति क्यों नहीं हुई?
मुझे कैसे ज्ञात होगा कि तुम्हें पुत्र प्राप्त क्यों नहीं हुआ? जाकर अपने उस नंगू पंगू चंगू बाबा से, गंगू गंगू गहन बाबा से पूछो जाकर, उन्होंने अवश्य कोई दूषित फल दिया होगा।
बाबा गंगू गहन असत्य नहीं कहते, तू असत्य कह रहा होगा।
अरे मैं अरे अम्मा, अम्मा रुको रुको, अरे अम्मा रुको।
वरुण माला, ये हमारा पुत्र कैसे हो सकता है? कहाँ हम ताड़ के वृक्ष समान और कहाँ ये आलू का पौधा, इतना छोटा है ये।
गुरुजी पूर्ण रूप से विकसित कहाँ हुआ है? विकसित होने के बाद आपके जैसा ही दुष्ट, मतलब आपके जैसा ही हो जाएगा गुरुजी। हाँ देखिए,
पता नहीं कौन सी विपत्ति हमारे घर में प्रवेश कर गई है।
हाँ।
अवश्य ये कोई पाखंडी है।
हाँ, हाँ, हाँ,
दुष्ट है। कपटी है। जो हमारा पुत्र होने का ढोंग कर रहा है।
इसीलिए तो आपका पुत्र है गुरुजी, देखिए।
अरे बरगद के वृक्ष के नीचे पपीता रखने से पुत्र उत्पन्न नहीं होता है। निकालो, निकालो इसे, निकल, छोटे दुष्ट, निकल, निकल,
स्वामी,
माता,
चल
स्वामी छोड़िए,
माता,
चल यहाँ से,
स्वामी छोड़िए,
माता,
चल चल।
छोड़िए स्वामी, छोड़िए प्रभु। ये हमारा पुत्र है और आप हमारे पुत्र का त्याग कर रहे हैं। आप हमारी श्रद्धा पर अविश्वास दिखा रहे हैं और ये हम कदापि नहीं देख पाएंगे। हे धरती माता, धरती माता, हमें अपनी गोद में स्थान दो। धरती माता, भर जाओ धरती माता, भर जाओ।
नहीं माता, नहीं माता, हमें छोड़कर मत जाइए माता। कितने कठोर परिश्रम से हमने आपको पाया है माता। माता रुक जाओ, नहीं माता रुक जाओ माता।
नहीं पुत्र नहीं, अब हमें रोकने का प्रयास मत करो। हमारे स्वामी, हमारे प्रभु को हमारी श्रद्धा पे संदेह है। अब हमारे जीवित रहने का कोई नहीं है आपको अधिकार। धरती माता,
अपनी धरती फट जाएगी गुरु माता, उसमें समा जाएगी।
कुछ कीजिए, कुछ कीजिए।
शांत वरुण माला, शांत। हमें स्वीकार है।
क्या स्वीकार है स्वामी?
ये जीव हमें पुत्र रूप में स्वीकार है।
हमारी सौगंध?
आपकी सौगंध।
हाँ हाँ।
पिताश्री, आपने हमें स्वीकार कर लिया।
स्वामी, आपने हमें समय रहते रोक लिया, अन्यथा हम आप दोनों से बिछड़ने की असह्य पीड़ा में डूब जाते।
हम मुक्त हो जाते।
आपको भी उतना ही दारुण दुख होता जितना हमें।
अवश्य अवश्य।
पिताश्री, आपने हमें स्वीकार कर लिया।
अरे इस भांति हमारे गले मत पड़ो। कैसा विचित्र जीव है ये।
आपका पुत्र है गुरुजी।
पिताश्री, अब एक कार्य कीजिए, अभी तक हमारा नामकरण नहीं हुआ है, अब हमारा नाम रख दीजिए।
हम परामर्श दे गुरु जी, इनका नाम होना चाहिए। क्या नाम होना चाहिए?
लंपटाचार्य।
नहीं नहीं मनी, लंपटाचार्य नहीं। अरे बरगद के पेड़ के नीचे से प्रकट हुए थे, इनका नाम होना चाहिए बरगदाचार्य।
बरगद? अरे नहीं धनी, ये बच्चा पपीते के फल से प्रकट हुआ है, इसका नाम होना चाहिए पपीताचार्य।
नहीं नहीं पुत्र, ये अभी बहुत छोटे हैं ना, इनका नाम छोटाचार्य ही श्रेष्ठ होगा।
तो क्या कभी बड़ा नहीं होगा ये?
चिंता ना करें प्रभु, जब ये बड़े होंगे तो इनका नाम परिवर्तित करके बड़ाचार्य रख देंगे। क्यों पुत्र, आपको ये नाम रुचिकर लगता है ना?
बहुत ही मधुर नाम है। क्यों पिताजी, आपका क्या विचार है?
हमारा साधना का समय हो रहा है।
हमें भी साथ ले चलिए पिताजी।
हटिए, बैठिए, हटिए, हटिए।
माता, पिताजी जा रहे हैं। रोकिए उन्हें, हमें भी साथ जाना है माता।
नहीं, आप शांत हो जाइए, शांत हो जाइए। आपके पिताश्री भी साधना के लिए गए हैं, शीघ्र ही लौट आएंगे।
नहीं, हम जाएंगे, पिताश्री के साथ जाएंगे।
गुरु भ्राता, गुरु भ्राता शांत, गुरु भ्राता शांत। हमें पता है आपके पिताजी कहाँ चले गए हैं, हम आपको बाद में वहाँ ले चलेंगे ना। अभी आप भोजन पे ध्यान केंद्रित कीजिए।
चलिए भोजन करते हैं, चलिए चलिए चलिए। देखो शारदा अम्मा, यदि तुम दोनों को मुझ पर विश्वास नहीं है तो जाकर अपने बाबा से दूसरा फल लेकर आओ। मैं अपने प्राण संकट में डालकर आज रात्रि पुनः उसे उस पेड़ के नीचे रखकर आऊंगा।
वो बाबा तो अपना डेरा तंबू उठाकर चले गए।
चलो अच्छा हुआ, जाने दो अम्मा। कभी बरगद के वृक्ष के नीचे पपीता और अनानास रखने से पुत्र प्राप्त होता है भला? पूरा अंधविश्वास है।
देखा देखा अम्मा, महान बाबा गंगू गहन जो एक ही रात्रि में पपीते से पुत्र की प्राप्ति करा देते हैं, उनके लिए इनके मन में थोड़ी भी श्रद्धा नहीं है। ये असत्य कह रहे हैं अम्मा। इन्होंने तो अनानास रखा ही नहीं होगा, खुद ही काट कर खा गए होंगे ये।
नहीं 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 नहीं।
ये अनानास आएगा, ये सच में बहुत स्वादिष्ट है।
अम्मा, ऐसे ही ये भी खा गए होंगे। अम्मा, आज इनके कारण हमें पुत्र रत्न की प्राप्ति नहीं हुई और आप दादी बनने से वंचित रह गए।
तेरे द्वार खड़ा है जोगी, जो है तेरा प्रेम रोगी। द्वार खोलो देवी।
नहीं खोलेंगे, नहीं खोलेंगे, नहीं खोलेंगे।
ये सौदामिनी, ऐसा क्या अपराध कर दिया है हमने जो इतना द्वार विदारक, हृदय विदारक दंड दे रही हैं आप हमें?
हम आपकी चिकनी बातों में नहीं आने वाले।
हाँ तो चुपड़ी बातों में आ जाओ ना।
आपने तो कहा था आप केवल हमसे प्रेम करते हैं।
हाँ सत्य है।
तो अब ये आपका पुत्र कहाँ से आ गया?
ये समाचार यहाँ तक पहुंच गया। देवी सौदामिनी, हम क्या बताएं आपको, पता नहीं कहां से ढोंगी टपक पड़ा, हमें पिता कहने लगा। आप चिंतित ना हो, हम शीघ्र इस समस्या का समाधान निकाल लेंगे। अब बस द्वार खोलिए।
हमें आश्चर्य नहीं, जिस तरह आपकी हरकतें हैं ना, ना जाने इस नगर में आपके कितने पुत्र खेल कूद रहे होंगे। हाँ
हाँ वो तो है।
परंतु हम शपथ पूर्वक कह सकते हैं कम से कम ये पुत्र हमारा नहीं है। वो तो हम वरुण माला का मन रखने के लिए बरगद के वृक्ष के नीचे पपीता रखाए थे। हम बहुत दुखी हैं।
अब तो हम ये दरवाजा कदापि नहीं खोलेंगे। हाँ
देवी सौदामिनी, द्वार खोलिए। हम आपके कंधे पर सर रखकर अपना दुख कम करना चाहते हैं, तनिक विश्राम करना चाहते हैं। तुम यहाँ कैसे?
क्या करते गुरुजी, इन्होंने हट पकड़ ली कि यहाँ आना ही आना है।
तो हम आपके बुढ़ापे में हुए प्रथम प्रिय पुत्र को मना नहीं कर पाए गुरुजी।
उन दोनों को तो हम बाद में देखेंगे।
हाँ पिताश्री, आपकी अभिलाषा ये द्वार खुलवाने की है ना?
अवश्य अवश्य, प्रयास तो यही कर रहे हैं।
चलिए हट जाइए।
क्यों हटिए? ये क्षमा।
पिताजी, हमें माता मिल गई, हमें पिता भी मिल गए और आपके कारण हमें बहन भी मिल गई। कितनी सुंदर है ना हमारी बहन।
आप हैं?
नहीं नहीं, ये तुम्हारी बहन नहीं है छोटू चारे।
तो फिर ये देवी कौन है? जे
मैं बताता हूँ।
ये सौदामिनी देवी है। ये तो हमारा कहने का तात्पर्य है विजयनगर की राजनर्तकी।
राजनर्तकी। परंतु आप तो कह रहे थे कि आप साधना करने जा रहे हैं,
अवश्य अवश्य, वही तो हम करने आए थे। नहीं, अर्थात करने जा रहे थे।
तो फिर आप यहाँ इनके द्वार पे कैसे?
वो क्या है कि
वो क्या हुआ कि हमारा द्वार बाहर से बंद हो गया और हम सहायता के लिए पुकार रहे थे, तो हमारी पुकार सुन के ये यहाँ आ गए और आपने हमारी सहायता इस तरह से कर दी।
तो फिर इसमें इतना खुश होने की क्या बात है देवी सौदामिनी?
छोटू चारे, चलो घर चलो।
अरे परंतु आपको तो साधना हेतु प्रस्थान करना था ना, तो हमें भी साथ ले चलिए, हमें भी सिखाइए साधना।
हाँ हाँ?
छोटूचार्य, आप बालक, जब आप वयस्क हो जाएंगे तो हम आपको साधना की प्रक्रिया समझाएंगे। चलो अब घर चलो।
जाइए और फिर दोबारा इस द्वार पे कभी मत आना। हाँ,
हाँ,
वो इसलिए कि अब समस्या सुलझ गई है ना, इसीलिए।
छोटाचार्य, अब तुम तुरंत यहां से घर की ओर प्रस्थान करो,
परंतु हम अकेले कैसे जाएंगे?
जैसे हम जाते हैं।
आप तो बड़े हैं और हम बालक हैं, हम आपके साथ जाएंगे।
हमें दरबार जाना है।
हम भी जाएंगे।
नहीं,
अरे हम भी जाएंगे साथ में, हमने कभी राज दरबार नहीं देखा।
राज दरबार में बालकों का जाना वर्जित है। छोटाचार्य, अभी आप बालक हो, जब बड़े हो जाओगे तत्पश्चात ले चलेंगे।
निडर है बुड्ढे जी।
चलो।
चलें गुरुजी।
जी गुरुजी।
प्रणाम आचार्य।
हाँ प्रणाम प्रणाम।
आचार्य सुना है कि
सावधान सावधान, एक शब्द भी कहा तो भस्म कर देंगे, आजीवन तोता बनाकर रखेंगे।
नहीं नहीं, कुछ नहीं सुना।
महाराज Krishna Devaraya पधार रहे हैं।
महाराज Krishna Devaraya की, महाराज Krishna Devaraya की, महाराज Krishna Devaraya की, महाराज Krishna Devaraya की।
गुरुवर आजकल समस्त विजयनगर में चर्चा है कि
जी असत्य है महाराज, लोगों को व्यर्थ प्रलाप करने के अतिरिक्त और कोई कार्य है नहीं। महाराज, वो वरुण माला को प्रसन्न करने के लिए हम वो पपीता बरगद के नीचे रखकर आए, बस। अब बताइए, पपीते से भला कोई बालक उत्पन्न होता है?
गुरुवर बरगद का पेड़, बालक, पपीता, क्या कह रहे हैं आप, हम समझ नहीं पा रहे हैं।
महाराज, अभी आप कह रहे थे कि समस्त विजयनगर में चर्चा है कि
हाँ, भोज की चर्चा है।
भोज।
हाँ गुरुवर, हमने सुना है कि आपने किसी भोज का आयोजन किया है। गुरु माता स्वयं आई थी महारानी चिन्ना देवी और महारानी तिरुमलंबा को आमंत्रित करने के लिए।
तो फिर ये पपीता और बालक कहां से आ गए?
हाँ, भोज है ना महाराज, तो भोज के लिए हमने पपीते को आमंत्रित, अब बालकों को आमंत्रित किया है।
गुरु माता ये भी कह रही थी कि इस भोज का आयोजन किसी विशेष प्रयोजन से हो रहा है गुरुवर, तो हम जानना चाहते हैं कोई शुभ समाचार।
महाराज, आप तो भली भांति जानते हैं कि वरुण माला हमारी धर्म पत्नी है, तो विजयनगर की सुरक्षा, उन्नति और विकास के लिए वो बहुत से व्रत रख लेती हैं, अनुष्ठान कर लेती हैं, तो ऐसे ही कोई व्रत रख लिया होगा और ईश्वर ने उनकी मनोकामना पूर्ण कर दी होगी, तो रख लिया भोज।
अद्भुत अद्भुत, अत्यंत प्रसन्नता का अवसर होगा। हम सपरिवार अवश्य पधारेंगे।
अहो भाग्य हमारे महाराज।
मंत्रीवर, आज के दरबार की कार्रवाई आरंभ की जाए।
महाराज, जो आज्ञा महाराज। महाराज हम ये
रुक, तू यहां क्या कर रहा है?
जी आचार्य, हम यहाँ क्या कर रहे हैं? अरे हम यहाँ के महामंत्री हैं, यदि आपको कुछ बोलना है तो आप बोल लीजिए, हम चुप हो जाते हैं।
नहीं नहीं, आप अपनी कार्यवाही प्रारंभ कीजिए।
महाराज हम ये कहना चाहते थे कि
तुरंत घर जा तू।
जी घर जा तू?
हम आपसे नहीं, उससे कह रहे हैं।
गुरुवर, आप बड़े हैं, आप मुझे तू घर जा बोल सकते हैं, परंतु आप मुझे घर क्यों भेजना चाहते हैं? दरबार की कार्रवाई तो अभी अभी आरंभ हुई है ना।
गुरुवर, आपका स्वास्थ्य तो ठीक है?
जी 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 महाराज, हम स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं। वहीं रुक जा, हिलना मत।
मैं कहाँ हिल रहा हूँ आचार्य? वो तो मैं सांस ले रहा हूँ तो मेरा पेट हिल रहा है।
गुरुवर, क्या हो रहा है आपको? सिपाहियों, पकड़ो इसे।
समीप मत आना, अन्यथा अपने मंत्रों की शक्ति से भस्म कर देंगे।
भस्म कर दूंगा। अब तक इसका पिता तो किसी को भस्म कर नहीं पाया, पुत्र भस्म करेगा।
ढोंगी पिता का ढोंगी पुत्र। आदेश दिया था ना घर जाने के लिए।
क्षमा करें, हमसे त्रुटि हो गई पिताश्री।
पिताश्री?
पिताश्री?
बधाई हो आचार्य।
गुरुवर, कौन है ये बालक और ये आपको पिताश्री कहकर संबोधित क्यों कर रहा है?
ओह, तो ये गुरुवर का पुत्र है जिसके बारे में अम्मा और शारदा ने बताया था।